जानते आप जार्खन राज को महोड़े एक ग्रेशन मतलब क्या अब क्या जानते हैं जार्खन राज को हम उस राइस जाते हैं जहां एक संचद ने सीने में बंड़ारो गोली खाई थी हम उस जार्खन से आते हैं जहां MP मेमोरव परलेमेंट शुनिल महातों ने एक दो तीन पांट छे साथ आट नो दस गारो बारो बारो गोली खाए तीस आंचद ने क्या सुनने में अच्छा लगता है तब आप जारखंड को नहीं जानते हैं जारखंड हमने बनाया है भई आप निर्मल महतों के सीने में गोली लगे थी तब जारखंड का चर्चा दिल्ले में पसंद लगे अच्छा लग रहा है आप पॉल रहा हूं एक पूलिस तुरंत करवाई करेगी आपकी करवाई उस समें कहा नहीं होती है जब बड़े बड़े लोग आपकी गिरफ्त में आते हैं बड़ी बड़ी मचलिया जाल में फस्ती हैं क्यों करवाई नहीं होती हम लोग आते हैं तो छोटा रही या बड़ा रही जो गलात रही उस पर करवाई होगी अप्रेंग का मतलाब है क्याओ निजंद्र होग होगे निस्पाक कोके झारखन के मुद्दों पें बात करना जारखन के मुद्दों के समाधान करने के लिए परियास करना आज राजभवन में लोग धरने पर बैठे हैं, मुख्यमंत्री के आवास पर लोग धरने बैठे हैं, आज CGL के का जिससी कारियाले के बाहर लोग धरने पर बैठे हैं, आंदोलन रोज होता है, लेकिन जराम मा तो एक 50 लड़कों के आंदोलन साज CM का फेस्ट बनके कैसे साम कि बिल्ली के घर्दन में घंटी जाए, पर बांधेगा कों, बेरमो कठारा की घटना है, वहाँ एक व्यक्ती का अंदेंस रोग दिया जाता है, पंच ब्लॉक कर दिया जाता है, जो नौकरी का प्रावदान होता है, कोलियरी में, व्यक्ती हमारे पास आता है आके हमें शु मिश्किल से रोजगार चलता है तो उदर से आवाज आई कि आप कौन बोल रहे हैं तो हमने कहा कि हम जराम कुमार महतों बोल रहे हैं बरतमान में गृड़ी लोग सभा लड़े हैं तो लगा आप से हम परिचित नहीं है तो हमें लगा कि साइद वो विधाय के संसद की पेरव आपाज बदला जराम बाबू बोले क्या बात है अगर मेरे इस वैभार से उसका नोकारी बद जाता है तो मुझे आपने इस वैभार कोई कंप्रमाज नहीं करना है 24 साल अपने चला लिया शरीमान करके 27 साल अपने चला लिया नियम कानून की बात करके हमें लगता है कि एक घटना सुनाता हूं सूरेश महतों की और विधायक मेडम बैठी है हलांकि उस समय वह बहुत किस्सा पुराना है वह जर्या विधान सभागी घटना है वह भौरात शेत्र की घटना है एक व्यक्ति उनका नाम है सूरेश महतों मैं उसकोम का बैटा हूं उनको मारा गया था उनकी सांसे थी उनके दोनों पाउं को कटा गया था उनकी सांसे चल रहे थी उनके दोनों हाँ को कटा गया था उनकी सांसे चल रहे थी उनके दोनों आख को निकाला गया था इसलिए मैं मिठी बात करने नहीं जानता हूँ मैं जो लगता है अग्रेशन से राज को बदलूँगा। इसकी परिक्षा होती है उनमें जब रिजल्ट आता है तो विधायक जी के रिष्टेदार होते हैं। पिडित होते हैं तब साइद ये माहुल बदले लेकिन फिलाल ऐसे परिवेस में ये बुद्ध का देश भले हैं लेकिन आज बुद्ध के विचार विल्कुल बिलुपत हो चुके हैं मुझे नहीं लगता है कि कोई सांति प्रिय तरीके से इस परकार के रास्तों से हटेगा मैं बनावटी इंसान नहीं हूँ उस मीटिंग में बावान मिनट डिसकसन हुआ था मैंने बावान मिनट के बाद मुझ खोला था और ये तो मीडिया चल रही थी और केमरा में क्यां छो रहा था इसलिए मैंने बोतल को टेबल में पटका मा कसम हम किसी के मुझ में पटकते स्पार्षान करा इस भारत में कहां होता है यहां मैं आक्रमक्ता की बाते करता हूं कारण कोन को पीनिंग कर यहाए कम कार बत्रकारिता क Pendry मिला है और उनको div बिक्राली आए क्या बोलते हैं अब रिजाइन लिटर में भी साइन करवाया गया है और एक घटना गोमिया की जब मेरा सभाता बेरमों में वो लड़का आया उसने कहा कि जो एजनसी है उनको पेमेंट देना होता है बीस अजार लेकिन मेरा सर्थ है उनका कि बीस अजार आप मेरे मक्ता कम हो आप चाहते हैं मेरे अंदर की हुगर भावना कम हो तो आज प्रभुद लोग बैठे हैं आज मनन्य मंत्री दीदी बैठी हैं आज मनन्य मंत्री महोदे बैठे हैं मंत्री तीन-तीन मंत्री बैठे हैं आज प्रदेश अजजच महोदे बैठे सांचन महोदे बैठे हैं जो लोग हास्य पर हैं जो लोग निमनस्तर पे हैं उनके साथ अन्याईर नहीं होगा जैराम प्रेम की कवीताइं लिखेगा इनकलाब की बाते नहीं करेगा जैराम जी अगर एक व्यक्ति पर करवाई होती है उस कारवाई से अगर हजारों स्टूडेंट को एक उमीद मिलती है अगर एक व्यक्ति पर करवाई होती है और हजारों कि शानों के खुसाली आती है तो मुझे लगता है उस व्यक्ति पर करवाई होनी चाहिए और मैं अपना एक अनुभाव बताना चाहू हो ताइ कोलियारी में हुए वियक्ति हमारे पास आता है कि यह हार इसा इसा-ईसा बात है क्रणोर्षोज दिया है तो फिरिध के वाँ चलते हैं गरीभी आदमIST यहाई क्रण लिए जया चैसे कि आप कौण बोल रहे हैं तो ने कहा है हैं बुर्तमान तो मैंने इतना कहा था कि दो महने के बाद चुनाव है हम वेर्मो भी लड़ेंगे गोमियां भी लड़ेंगे डुम्री भी लड़ेंगे अगर वहां से कोई भी सीट जीत के आ जाते हैं तो आपको दमोदर नदी मिले जाके डाल देंगे विश्वास कीजिए विश्वास कीजिए वह व्यक्ति का भी नाम बता देंगे ऐसा नहीं हम जूट भो रहें दस सेकेंड मुन का आवाज बदला कि जराम बाबु बोलिये क्या बात है अगर मेरे इस व्यभार्च उसका नोक्री बद जाता है तो मुझे अपने इस व्यभार्च कोई कंप्रमाज नहीं करना अलग राज की लड़ाई जिन मुद्दों के साथ लड़ी गई थी वही मेरे मुद्दे होंगे जारखंड अलग राज की लड़ाई में जो सोच के साथ इस राज को अलग किया गया था कि जब यह राज अलग होगा तो यहां के युवाओं के पास क्या अधिकार होगा जब यह राज अलग होगा तो यहां के किसानों के पास क्या सोतनता होगी मेरे मु जहान सभा के चुणाव में जाऊंगा मेरा पहला मुद्दा इस राज में एक सद्र अस्थानी निती का रहेगा चुकि मैं जिन छेत्रों से आता हूं वो कोईलांचल का छेत्र है आज भी मैं जब कोईलांचल से होकर आया तो लोगों ने अपनी समस्याओं को लगभग 15-20 आ जो आज हमारे राज में हैं भी स्टी एस्पेटी लेकिन जो लोग सरकार में बैटे हैं उनके मैनिफेस्टों में सामिल होने के बाद भी परभावी रूप से लागू ना हो न पाना परभावी रूप से उन विश्रचा नहीं कर पाना उनको संक्षन ना दे पाना एक बहु परस्यां देख सकते हैं आज सीजील के चात्र जिससी सीजील के चात्र आज धरने पर वैठे हैं